oracle के इस सीरीज़ में आपका फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे oracle के अंदर delete sql statement के बारे में, जिसका इस्तेमाल किसी भी टेबल से रो या रोज़ को delete करने में होता है। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Cybotech campus Nawada और ये oracle series का चौथा वीडियो है। तो सबसे पहले हम लोग delete statement को समझ लेते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिख कर रखा है delete जो स्टेटमेंट है इसका सिंटैक्स है delete from table name where condition, जहां फ्रॉम ऑप्शनल है और वेयर कंडीशन भी जो है वो ऑप्शनल है, आप इसको यूज कर भी सकते हैं और नहीं भी। तो आइए सिलसिलेवार ढंग से हम लोग समझते हैं कि ऑप्शनल को यूज नहीं करेंगे तो क्या होगा और करेंगे तो क्या होगा। तो यहाँ मैंने ऑलरेडी oracle खोल के रखा हुआ है, मैं आप लोगों को पहले दिखा देता हूँ। एक टेबल मैंने रखा हुआ है बना के स्टूडेंट्स नाम का। मैं यहाँ लिखता हूँ सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे 6 रोज आपके सामने आ चुके हैं, 6 रिकॉर्ड्स आपके सामने आ चुके हैं। अभी अगर आप लिखते हो delete, और मैंने बताया कि फ्रॉम ऑप्शनल है, चलो मैंने फ्रॉम नहीं लिखा और मैं सीधा स्टूडेंट्स को लिख देता हूँ, टेबल का जो नाम है। मैंने जो पहला ऑप्शनल कीवर्ड है फ्रॉम उसको नहीं लिखा और जो दूसरा ऑप्शनल है वेयर कंडीशन उसको भी नहीं लिखा। अगर मैं ऐसा करता हूं और इंटर प्रेस करता हूं, देखो यहाँ पे 6 रोज डिलीटेड मैसेज आ रहा है। एक्चुअली इसने क्या किया कि स्टूडेंट्स नाम के टेबल में जितने भी रिकॉर्ड थे ये इसने सबको delete कर दिया। हालांकि अगर अभी आप देखो सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स करके, तो यहाँ देखो नो रो सेलेक्टेड, इसका मतलब है कि जो 6 रिकॉर्ड्स थे, 6 रोज थे, वो सारे के सारे यहाँ पे delete हो चुके हैं। लेकिन कोई बात नहीं, आपके पास रोल बैक कमांड है जिसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ये क्या करता है, तो लास्ट कमिटेड पॉइंट तक आपके टेबल को अंडू कर देता है। चलो मैंने रोल बैक कर दिया, अभी आपके सामने सारे रिकॉर्ड्स चले आए हैं। सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स फिर से मैं लिखता हूँ, अभी देखो रोल बैक हो गया। अगर आप यहाँ पे सपोज कि ये फ्रॉम आप लगा भी देते हो, delete फ्रॉम, जो कि ऑप्शनल है मैंने अभी बताया, और उसके बाद स्टूडेंट्स जो कि टेबल का नाम है ये मैं देता हूँ। अगेन इसने क्या किया, जो भी रिकॉर्ड्स थे ना स्टूडेंट्स नाम के टेबल में, इसने सबको delete कर दिया। चूंकि मैंने वेयर क्लाउज का इस्तेमाल नहीं किया, ना तो इससे पहले जब फ्रॉम का नहीं यूज किया था या अभी भी। वेयर क्लाउज के इस्तेमाल से आप फिल्टर कर सकते हो, आप कंडीशन लगा सकते हो, आप क्राइटेरिया लगा सकते हो कि टेबल में से किन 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 रिकॉर्ड्स को मिटाना है या किस रिकॉर्ड को मिटाना है। तो फिलहाल तो मैंने वेयर क्लाउज नहीं लगाया, ना इसमें ना इससे पहले वाले कमांड में, तो दोनों ही सिचुएशन में इसने सारे रिकॉर्ड्स को delete कर दिया। कोई बात नहीं, चलो मैं रोल बैक कर लेता हूँ। ओके, अब आपसे कहा जाता है कि आप वैसे रिकॉर्ड को मिटाओ जिसका रोल नंबर 5 है। ओके, यहाँ देखो रोल नंबर 5 राहुल का है, ये वाला रिकॉर्ड मिटाना है। तो यहाँ पे अब आप लिखोगे delete फ्रॉम टेबल नेम, या यहाँ पे आप फ्रॉम नहीं भी लिख सकते हो चाहोगे तो, वेयर रोल इक्वल्स 5। देखो रोल इक्वल्स 5, मैंने पिछले वाले वीडियो में, अपडेट वाले वीडियो में मैंने बताया था कि वेयर क्लाउज का जब आप यूज़ करते हो तो आपको यहाँ पे जो कंडीशन जो आप लिख रहे हो ना उसमें वैसे कॉलम को यूज़ करना है जिसका यूनिक वैल्यू होना चाहिए, डिस्टिंक्ट वैल्यू होना चाहिए, ताकि यूनिक रिकॉर्ड फाइंड हो। अगर मैं यहाँ पे लिख देता वेयर नेम इक्वल्स राहुल तो दो रिकॉर्ड मिल जाता, ये और ये, 5 और 6 दोनों। तो उससे क्या होता कि 5 नंबर रोल नंबर वाले राहुल को तो मैं delete करना चाह रहा था, लेकिन इसको तो मुझे delete नहीं करना था, लेकिन दोनों delete हो जाता। तो यूनिक रिकॉर्ड के लिए आपको यहाँ पे, जैसे मैंने रोल यूज़ किया है, टेबल में कोई ना कोई यूनिक कॉलम जिसको कि प्राइमरी कॉलम कहा जाता है, मैं बताऊंगा आगे ये वीडियो में, यूनिक प्राइमरी, हालांकि दो अलग अलग चीज़ें हैं, तो कैसे आप वो बनाओगे वो आगे का सब्जेक्ट है। लेकिन यहाँ पे मैंने फिलहाल लिखा delete from students where roll equals 5 और सेमी कोलन देके जैसे ही मैंने इंटर प्रेस किया तो देखो यहाँ मैसेज आया 1 रो डिलीटेड। अब मैं आउटपुट देख लेता हूँ, सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स करके, कि वाकई 5 मिटा, जी बिल्कुल मिट गया। हालांकि अभी मैं रोल बैक करूंगा तो क्या होगा, ये वो जो 5 रोल नंबर मिटा है ना वो वापस आ जाएगा। देखो मैं अगेन रोल बैक कर देता हूँ, सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने बताया कि आपको वेयर क्लाउज में हमेशा क्या यूज करना है, वैसे कॉलम का वैल्यू को यूज करना है जो यूनिक है। लेकिन सपोज आपने यहाँ लिख दिया, इस बार मैं क्या करता हूँ कि delete फ्रॉम नहीं यूज करता हूँ, delete स्टूडेंट्स वेयर, और मैं यहाँ लिखता हूँ where name equal single quotation के अंदर राहुल। अभी प्रॉब्लम क्या है ना कि राहुल यहाँ पे 3 राहुल है, एक रोल नंबर 1 भी है, एक रोल नंबर 5 भी है और एक रोल नंबर 6 भी है। तो अगर वाकई इन तीनों को आपको मिटाना है तब तो ये बहुत अच्छा कंडीशन है, लिखने का स्टाइल है। लेकिन अगर सपोज कि आपको इसको मिटाना होता रोल नंबर 5 वाले को, तो आपको रोल पे ही कंडीशन लगाना होता। लेकिन चलो यहाँ पे मैंने ऐसे लगा दिया और इंटर मैंने प्रेस किया, देखो यहाँ मैसेज आ गया 3 रोज डिलीटेड। आप देखो अभी सेलेक्ट करके, सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स, देखो 3 राहुल थे, तीनों यहाँ पे मिट गए। चलो वापस तो अभी मैं ला सकता हूँ क्योंकि अभी मैंने कमिट नहीं किया, ठीक है। अभी देखो ये वापस आ गया। तो ये एक चीज तो क्लियर हो गया कि आपको ऑलवेज कंडीशन जो लिखना है ना वेयर के साथ, वो उसमें वैसे कॉलम को यूज करना है जिसका वैल्यू यूनिक हो। लेकिन अगर आपको कहा जाता है कि जो भी एमसीए में एडमिशन लिया हुआ स्टूडेंट है सबको मिटा दो, है ना, तो यहां पे आप लिखोगे select asterisk from, sorry delete from, या फ्रॉम नहीं भी लिख सकते हो, delete from students where course equals MCA और सेमीकोलन देके आप इंटर प्रेस कर दो। देखो 3 रोज डिलीटेड मैसेज आ गया। सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम आप स्टूडेंट्स लिखते हो तो ये देखो यहाँ पे जितने भी वैसे स्टूडेंट्स थे जिनका कोर्स MCA था वो सारे के सारे स्टूडेंट्स delete हो गए। ठीक है, अभी मैंने रोल बैक कर लिया है और मैं आप लोगों को दिखाता चलूँ कि देखो रोल बैक किया तो ये सारा रिकॉर्ड आ गया। आप ऐसे भी कर सकते हो, देखो delete फ्रॉम इस बार मैं नहीं यूज करता हूँ, वेयर रोल इक्वल्स 1 और रोल इक्वल्स 3 और रोल इक्वल्स 5। मैं ये कमांड का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि स्टूडेंट्स नाम के टेबल से वैसे रिकॉर्ड्स को delete करो जिसका रोल या तो 1 है या तो 3 है या तो 5 है, 1, 3 और 5। ठीक है, तो अगर आप ऐसा लिखते हो और कोई एक रोल भी मिलता है तो वो भी delete होगा, कोई दो रोल का भी स्टूडेंट मिल जाता है, रिकॉर्ड मिल जाता है, वो भी delete होगा, और मान लो तीनों मिल जाता है, 1 भी 3 भी एंड 5 भी, तो वो भी delete हो जाएगा। यहाँ फिलहाल 1 और 5 मिला, 1 और 5, देखो यहाँ 2 रोज डिलीटेड, आप देख सकते हो यहाँ पे सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स। चलो फिर से मैं रोल बैक कर लेता हूँ। आप ऐसे भी लिख सकते हो delete फ्रॉम स्टूडेंट्स या delete students where roll is greater than equal to 1 and roll is less than equal to 10। इसका मतलब हो गया कि स्टूडेंट्स नाम के टेबल से वैसे रिकॉर्ड्स को delete करो जिसका रोल 1 या उससे ज्यादा है और 10 या उससे कम है। अभी देखो यहाँ पे मैंने जो कमांड लिखा ना, इसमें वेयर का स्पेल मिस्टेक हो गया, तो चलो इसको मैं यहाँ पे सुधार लेता हूँ, वेयर। ओके, देखो 4 रोज have been deleted, 4 record इसको मिले होंगे। चलो वापस से मैं रोल बैक कर लेता हूँ, सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स। अभी देखो आपको कहा जाता है कि आप delete करो स्टूडेंट्स नाम के टेबल से वैसे रिकॉर्ड को जिसका रोल मान लो 1 है या कोर्स MCA है। अभी समझना इस चीज को, यहाँ पे दो कॉलम के वैल्यूज को मैंने यूज किया है। देखो रोल नंबर 1 तो ये राहुल मिट जाएगा, हालांकि इसका कोर्स PGDCA है, लेकिन नहीं, यहाँ मैंने और लगाया है तो कोई बात नहीं, रोल नंबर 1 तो मिटेगा, कोर्स चाहे जो भी हो। फिर और के बाद मैंने लगाया है कि या फिर कोर्स MCA हो, और MCA वाला जो स्टूडेंट है ना वो तो ये 3 स्टूडेंट है, रोल नंबर 23, रोल नंबर 4 और रोल नंबर 5। मतलब टोटल जो यहाँ पर अभी delete होगा रिकॉर्ड वो 4 होगा, एक तो ये रोल नंबर 1 हो जाएगा और उसके बाद 3 MCA वाला स्टूडेंट है ना। देखो 4 रोज डिलीटेड, अभी आप देख सकते हो, सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स। चलो वापस से मैं रोल बैक कर देता हूँ, तो इस तरह से आप लोगों ने आज के इस वीडियो में सीखा कि कैसे आप oracle में delete sql statement जो कि है उसका इस्तेमाल कर सकते हो टेबल से एक या एक से अधिक रोज का इस्तेमाल, एक या एक से अधिक रोज को delete करने के लिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो से आप लोगों का ये delete कमांड का कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हुआ होगा। अगर <clears throat> अभी तक आप लोग वीडियो में बने हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल बटन को हिट कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और जिस भी कमांड पे आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो चाहिए उसके बारे में कमेंट जरूर करें ताकि मुझे वीडियो बनाने में हेल्प मिले। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thanks a lot.